Hello everybody, एक जोब निकले हुई है, कैसे उस जोब के आप फारम भर सकते हैं, कितनी पोस्ट के लिए फारम निकले हुए हैं, क्या उन्होंने एज मांगी है, क्या योगगता मांगी है, इस वीडियो में मैं यही बात करने वादा हूँ, यदि आप जोब की तलास या आप जोब तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जुरूर देख लिजिए, हो सकता है, यह जो जोब मैं आपको बताने वादा हूँ, यह आपकी योग्या हो, और आप इसे अपलाई करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक जुरूर देखिए, नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका साथी राजे स्वागत करता हूँ इस वीडियो में और हमारे चैनल पर जिसका नाम है नोलेज टीवी देशीता हूँ कैसे आप सभी दोस्तो इस वीडियो में मैं जो भी बताने वाड़ा हूँ वो आपको निचे एक माच साइट दे रहा हूँ वो अपनी ओफिशियल साइट है उस पर आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी लिखित में ठीक है तो आप वहाँ से अपलाइक कर सकते हैं और पूरी डिटेल देख भी सकते हैं ठीक है तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते और एक्स्ट्रा जो एक्स्ट्रिश्मेन होते हैं उनके लिए एक पोस्ट इसमें निकली हुई है ठीक है यह आईकोर्ट ओफ पंजाब एंडरी आना यहां के लिए वकैंसी है चंडिगड के लिए ठीक है इसमें जो उन्होंने एज मांगी है वो है 18 से 35 साल जो एज आपकी 20200 ग्रेड पे आपको दिया जाएगा क्वालिफिकेसशन इन्होंने मांगी है 10th पास होना है Tyrnd में आपके पासvida है कि या तो आपके पास इंदी सब्जेक्ट हो या आपके पास 15 सब्जेक्ट आपके पास ओना जो जोडिए है ठीक है इन्हें से एक सब्जेक्ट आपके पा वक्त शिरफ यह लिखना कि आपके पास experience कितने साल का है आपको proof जो देना है वो आपका interview के time पे जिस time आपके document चैक होगे उस time पे आपको अपना proof दिखाना है experience का इसके बाद ही आप यह फारम अपलाई करना चाहते हैं तो fees क्या रहेगी इसकी तो SC, ST और BC के लिए 200 पे करते हैं जो आपने किसके नाम में यह demand draft कटवाना है वो आपको बजाते हैं यह पे अबल एट चंडिगर्ड इन फेवर ओफ रजिस्टर रजिस्टर जर्नल हाई कोर्ट ओफ पंजाब एंड हरियाना चंडिगर्ड इसके फेवर में आपको यह demand draft कटवाना है ठीक है आपके जो मैंने आपको यह detail बता ही आपको निक्चे description में site है वहाँ भी मिल जाएगी वो मेरी official site है आप वहाँ से हर job की information पासकते हैं जो अभी इस टाइम पर फाम निकले में उसके बाद जो इसमें selection process क्या रहेगा तो आपका इसमे practical test का में इंट्रुव होगा और उसके बाद medical ह होगा इस परक्रिया को युदि आप रोश कर देते हो तो आप इसमें जो है job लगने के में योग्या हो जाते हो उसके बाद है जो आपने अपलाई करना है वो अपलाई कैसे करना है तो फारम है सिरफ offline तरिके से अपलाई करना है यानि कि आपको document send करने है फारम बरके जो फ पर आपका पोस्ट का नाम लिखावना जरूरी है जो आपने बेजना है वो आडरस में आपको बदातेता हूं और डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहां भी आपको आडरस मिल जाएगा इस एडरस पर आपको send करना है डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहां से आप आडरस देख सकते हैं जो लास्ट डेट है वहां पर ये document पहुंचाने की फारम बिजवाने की 24 दनवरी 2018 है ठीक है उसके बाद ये जो temporary base पे है लेकिन इन्हों ने ये ने लिखा कही 2 साल के लिए 3 साल के लिए हो सकता है ये 5 साल भी चल जाए हो सकता है 10 साल भी चल जाए लेकिन गॉर्मेंट नहीं है ठीक है तो ऐसी ऐसी वीडियो आप यह देखना चाहते हैं तो मेरी साइट पर आप चेक कर सकते हैं वहां मैं हर रोज अप्डेट करता रहता हूं और यह आप चैनल सब् करते हैं यह वीडियो अच्छी लेगे तो लाइक ज़रू करें इस वीडियो को देखने करें आपका बहुत बहुत देने वाद भगवान करें आपका दिन सुब रहे हैं